हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. आज था दोस्तों शिक्षक दिवस। सबसे पहले आप सभी को शिक्षक दिवस की बहुत बहुत बधाइयाँ, ढेरों शुभकामनाएं। और भावी जो शिक्षक हैं जो उत्तर प्रदेश में नई शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं, आज छात्रों ने ट्विटर पर एक कैंपेन किया और सरकार को याद दिलाया कि आपने क्या क्या दावे और वादे किए थे। यहाँ पर देख सकते हैं सीएम ऑफिस की तरफ से ये ट्वीट किया गया था कि प्राथमिक स्कूलों में सृजित होंगे शिक्षकों के नए पद। लेकिन इन सब वादों का क्या हुआ, इन सब दावों का क्या हुआ, ये उत्तर प्रदेश का आज छात्र पूछ रहा है। और इस वीडियो में हम लोग किसी नई भर्ती के बारे में बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करेंगे वर्तमान स्थिति की जो बनी हुई है। आपको लगातार नई शिक्षक भर्तियों की अपडेट इस चैनल के माध्यम से दी जाती है, लेकिन प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो छात्र इंतज़ार कर रहा है उसको सिर्फ और सिर्फ निराशा हाथ लगी है पिछले चार सालों से। तो जो चार साल से नई भर्ती का इंतज़ार कर रहे हैं उनका इंतज़ार अभी और लंबा होने वाला है। देख सकते हैं बहुत प्रकार की न्यूज़ आई थी सोशल मीडिया में, न्यूज़ चैनल्स पर और टीवी डिबेट में। संतानवे हज़ार भर्ती को लेकर छात्रों ने एक बड़ा कैंपेन किया था और खबर भी आई थी कि संतानवे हज़ार पदों पर भर्ती हो सकती है, लेकिन कुछ इसमें हुआ नहीं। देख सकते हैं एक छात्र हैं सर्वेश कुमार शुक्ला, जिन्होंने लिखा कि छः सात साल से टीचर रिक्रूटमेंट कोई नहीं हुई, अड़सठ हज़ार और उनहत्तर हज़ार ये जो दो शिक्षक भर्तियां हुई हैं शिक्षा मित्रों के समायोजन रद्द होने के बाद हुई हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ने किया था। लगातार सरकार ये दावे कर रही है कि हमने दो करोड़ नए नामांकन किए हैं प्राथमिक में, और जो शिक्षक हैं उनकी तो नियुक्ति आप कर नहीं रहे हैं, तो फिर इन बच्चों को आखिर पढ़ा कौन रहा है। तो हज़ारों भाई बहन इंतज़ार कर रहे हैं नई भर्ती का, और अब सरकार को इस पर विचार करने की ज़रूरत है। अजीत कुमार यादव जी ने लिखा है कि बेसिक शिक्षा विभाग में चार वर्षों से नई शिक्षक भर्ती नहीं हुई है, नई भर्ती को जल्द से जल्द शुरू किया जाए। और इसी बीच एक आरोप भी लगाया गया है आम आदमी पार्टी के द्वारा कि हजारों स्कूल उत्तर प्रदेश में बंद हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए सर्वेश कुमार ने एक ट्वीट किया है कि दो करोड़ बच्चों का नामांकन हुआ, जिसके लिए पाँच लाख से ज़्यादा शिक्षकों की भर्ती होनी चाहिए। विगत चार वर्षों में कोई भर्ती आई नहीं, तो फिर ये बच्चे पढ़ कैसे रहे हैं, इन्हें पढ़ा कौन रहा है। और देखिए समय समय पर जो न्यूज़ निकल कर आई थी, छात्रों ने इसे ट्वीट किया है। सवा लाख पद खाली फिर भी पर्याप्त हैं शिक्षक, तिमाही परीक्षा सिर पर, अभी तक पचास फीसदी किताबें आई हैं। तो बहुत सारी समस्याएं हैं उत्तर प्रदेश में, और उस समय प्राथमिक शिक्षकों को लेकर, प्राथमिक शिक्षा की गुणवत्ता को लेकर एक डिबेट छिड़ा हुआ है। आम आदमी पार्टी की सरकार ने दिल्ली में दिखाया कि किस तरह से प्राथमिक में स्कूल होते हैं, कैसे शिक्षा की व्यवस्था होती है।
और उत्तर प्रदेश में जो खबर निकल कर आ रहे हैं कि बयालीस स्कूलों में एक भी शिक्षक नहीं, एक सौ इकतीस में मात्र एक शिक्षक। बहुत सारे ऐसे स्कूल हैं जो सिर्फ शिक्षा मित्रों के भरोसे ही चलाए जा रहे हैं। देख सकते हैं स्कूलों में शिक्षक नहीं है, भारत कैसे बनेगा निपुण, कैसे बनेगा विश्व गुरु। चार साल से शिक्षक भर्ती का इंतजार करने वाले छात्रों को भी शिक्षक दिवस की बधाई छात्र दे रहे हैं। और अभी हाल ही में पीएबी की रिपोर्ट आई थी जिसके मुताबिक ये बताया गया था कि उत्तर प्रदेश में एक लाख छब्बीस हज़ार अट्ठाईस पद खाली हैं। इसके बावजूद यूपी सरकार प्राथमिक शिक्षक भर्ती की मांग पर चुप्पी साध लेती है। सरकार प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद कर रही है और इस तरह से आप हजारों ट्वीट देख सकते हैं। इसी बीच आम आदमी पार्टी के एक बड़े नेता संजय सिंह, जो काफ़ी मुखर रहते हैं और शिक्षा संबंधी जो मुद्दे हैं इस पर इनका काफ़ी स्पष्ट रुख रहता है। इन्होंने आज ट्वीट किया है चार घंटे पहले, सेल्फी विद सरकारी स्कूल अभियान में जनता का खूब समर्थन मिल रहा है। देखिए यूपी के स्कूलों की दुर्दशा क्या है। इन्होंने कुछ वीडियोस भी साझा किए हैं, आप इनके ट्विटर पर जाकर इन वीडियोस को देख सकते हैं। तो इस समय प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था पर ज़रूर एक डिबेट चल रही है। आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ने मुख्यमंत्री से सवाल करते हुए कहा कि आज भी प्रदेश में बच्चे आखिर ज़मीन पर टाट पटरी पर बैठकर क्यों पढ़ रहे हैं। ये सवाल इन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से ही किया है। और देखिए एक इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ट्वीट संजय सिंह ने किया है कि 5 सितंबर शिक्षक दिवस से शुरू होगा यूपी में सेल्फी विद सरकारी स्कूल अभियान और यूपी में पच्चीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर स्कूल बंद हो गए। बच्चों को नमक रोटी और सूखा भात खाने को मिल रहा है। पचास परसेंट बच्चों को अभी तक किताबें नहीं मिली हैं। तो ये जो इन्होंने एक दावा किया है, एक आंकड़ा दिया कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर स्कूल उत्तर प्रदेश में बंद हो गए हैं, यदि ये पूरी तरीके से सही है तो यदि एक स्कूल में एक शिक्षक की भी नियुक्ति होती तो कम से कम पच्चीस हज़ार तो यहाँ से शिक्षकों की ज़रूरत कम हो गई। पच्चीस हज़ार स्कूल बंद होना एक बड़ी खबर है और देखते हैं इस पर यूपी सरकार की तरफ से क्या बयान देखने को मिलता है। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने भी कहा था कि उत्तर प्रदेश के परिषदीय स्कूलों को निजी हाथों में दिए जाने की तैयारी चल रही है। इस खबर की मैं बात कर रहा था, बेसिक स्कूल पूंजीपतियों को देने की तैयारी में है, ऐसा अखिलेश यादव जी ने कुछ दिन पहले अभी कहा था। और इन्होंने कहा था कि भाजपा सरकार अब उत्तर प्रदेश के ग्यारह हज़ार प्राथमिक विद्यालयों को पीपीपी मॉडल अपने चहेते पूंजीपतियों को देने की योजना बना रही है, जिससे रहा सहा सरकारी नियंत्रण भी इन स्कूलों पर नहीं रहेगा। यानी कि बिल्डिंग तो सरकार की रहेगी, वहाँ पर जो सारी व्यवस्था है वो प्राइवेट हाथों में चला जाएगा। तो इस तरह से खबरें निकल कर आ रही हैं। सरकार को अब सोचने की ज़रूरत है। उत्तर प्रदेश का युवा काफ़ी समय से नई भर्ती का इंतज़ार कर रहा है। और प्रेजेंट टाइम की भी मैं बताऊं बात लेटेस्ट अपडेट की, तो अभी UPTET की तैयारी हो रही है। पीएनपी में नई शिक्षक भर्ती पर कोई विचार हो ही नहीं रहा है। सत्रह हज़ार का खुद सरकार ने ऐलान किया था कि भर्ती देखने को मिलेगी। पूर्व शिक्षा मंत्री जाते जाते प्रेस विज्ञप्ति भी जारी करके गए थे, हालांकि वो चुनाव हार गए। नए वाले जो शिक्षा मंत्री आए हैं ये उनसे भी आगे हैं, सिर्फ एक ही बात वो कहते हैं कि छात्र शिक्षक अनुपात हमारे यहाँ मेंटेन है। आखिर मेंटेन कैसे है? आपने जब कोई भर्ती की नहीं तो ये छात्र शिक्षक का अनुपात मेंटेन कैसे हो गया, जब नए नामांकन भी आप कर रहे हैं? तो इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। फिलहाल दिसंबर में फिर से UPTET कराए जाने की तैयारी है, उसके बाद ही 2023 में या 24 में ही भर्ती के बारे में हम आप सोच सकते हैं, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में तो भर्ती को लेकर कुछ हो ही नहीं रहा है। एक कमेटी बनाई गई थी रिक्त पदों का पता लगाने का प्राथमिक स्कूलों में, वो कमेटी ही गायब हो गई है, तो उसकी रिपोर्ट कहाँ से मिलेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.